हेलो फ्रेंड्स, आज हम मुद्रा स्फीति के बारे में विस्तार से जानेंगे। जब अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें बढ़ती हैं तो इसे मुद्रा स्फीति कहते हैं। मुद्रा स्फीति के कारण मुद्रा की क्रय शक्ति कम हो जाती है, यानी पहले जितनी चीज़ें एक ही पैसे में खरीदी जा सकती थी अब वे उतनी नहीं खरीदी जा पाती। मुद्रा स्फीति के कई कारण होते हैं। पहला होता है मांग प्रेरित मुद्रा स्फीति। जब वस्तुओं और सेवाओं की मांग आपूर्ति से अधिक हो जाती है तो कीमतें बढ़ने लगती हैं, क्योंकि उतनी वस्तुएं उपलब्ध नहीं होती जितनी मांग होती, तो जिसकी वजह से कीमत बढ़ती है। उदाहरण के लिए यदि उपभोक्ताओं के पास खर्च करने के लिए अधिक पैसा है तो वे अधिक उत्पाद खरीदेंगे, लेकिन उत्पादन नहीं बढ़ता तो कीमतें ही बढ़ेंगी। इसी, इसे मांग प्रेरित मुद्रा स्फीति कहते हैं। दूसरा है लागत प्रेरित मुद्रा स्फीति, मतलब जब उत्पादन लागत में जैसे मजदूरी बढ़ जाए या कच्चा माल की कीमत बढ़ जाती है तो व्यवसाय में वस्तुओं की कीमत बढ़ती है, तो कीमत बढ़ने के कारण हो जाते हैं लागत में वृद्धि। इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं कि तेल की कीमतों में वृद्धि से परिवहन महंगा हो जाता है, जिससे वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है। तीसरा कारण है मौद्रिक नीति। केंद्रीय बैंक के द्वारा जब अत्यधिक धन की आपूर्ति की जाती है, मतलब ज़्यादा लोन दिया जाता है, तो जिससे कि मनी बहुत ज़्यादा सर्कुलेशन में हो जाता है, तो मुद्रा ही का मूल्य घट जाता है, तो कीमत बढ़ जाती है। फिर एक होता है आयातित मुद्रा स्फीति। यदि आयातित वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती हैं तो घरेलू कीमत में भी वृद्धि होती है, घरेलू वस्तुओं की कीमत भी बढ़ती है। खास करके वैसे देशों में यह होता है जो देश आयात पर ज़्यादा निर्भर करता है। फिर आता है संरचनात्मक मुद्रा स्फीति। यह अर्थव्यवस्था में अक्षमताओं के कारण होती है, जैसे खराब बुनियादी ढांचा या उत्पादकता कम हो, इसकी वजह से मूल्य में वृद्धि होती। मुद्रा स्फीति के प्रभाव। मुद्रा स्फीति के कारण क्रय शक्ति में कमी हो जाती है, क्योंकि हमें चीज़ें महंगी मिलती हैं और पैसे का मूल्य घट जाता है, जिससे उपभोक्ताओं के लिए उतनी ही वस्तुएं और सेवाएं खरीदना मुश्किल हो जाता था जितना वो पहले कम पैसों में खरीद पाते थे, अब उसके लिए अधिक पैसे की आवश्यकता होती है। दूसरी, आय असमानता। मुद्रा स्फीति का प्रभाव निम्न आय वाले परिवारों पर अधिक होता है, क्योंकि उनकी आय का बहुत बड़ा हिस्सा आवश्यक वस्तुओं पर खर्च होता है, जिनकी कीमतें तेजी से बढ़ सकती हैं। फिर तीसरा प्रभाव है निवेश में अनिश्चितता। उच्च मुद्रा स्फीति से आर्थिक अनिश्चितता बढ़ती है, जिससे निवेशक भी निवेश करने में संकोच करते हैं और आर्थिक वृद्धि धीमी हो जाती है। मुद्रा स्फीति का प्रभाव बचत पर भी पड़ता है। बचत मुद्रा स्फीति समय के साथ बचत के मूल्य को कम कर देती है, क्योंकि बचत उतनी नहीं बढ़ती जितनी उम्मीद की जाती है, क्योंकि मूल्य बढ़ जाता है तो खर्च ज़्यादा होता है, बचत कम हो जाती है। अब मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए सरकार क्या कर सकती है कि अपने बैंक दरों में जैसे एस एल आर ये सब में वृद्धि कर कर मुद्रा स्फीति को नियंत्रण कर सकती है। मतलब बाजार में लोन देने की दर को बढ़ाकर या बैंकों के लिए रिजर्व बैंक के पास रखने वाले कैश की मात्रा में वृद्धि करके मुद्रा स्फीति को कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि इससे बैंकों के पास लोन देने के लिए पैसे कम हो जाएंगे, तो बैंक कम लोन देंगे तो बाजार में मनी का सर्कुलेशन कम होगा। फिस्कल पॉलिसी में भी सरकार अपने खर्चों को कम करके ज़्यादा टैक्स लगाकर मुद्रा स्फीति को रोक सकती है।